हेलो फ्रेंड्स, जय Hind and welcome back to the another video. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का। अगर आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं CET group C post के लिए और गाइस यहाँ पे आपको फॉर्म में हैंड राइटिंग Declaration अपलोड करने में दिक्कत या प्रॉब्लम आ रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा है आपको किस टाइप से यहाँ पे राइटिंग Declaration यहाँ पे अपलोड करना है, तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे गाइस आपको मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत से सारे लोग यहाँ पे लाइक तो करते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मुझे सब्सक्राइबर की आवश्यकता है। चलिए फ्रेंड्स अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेट ना करते हुए। सबसे पहले गाइस आपको क्या करना है, इसका जो हैंड राइटिंग Declaration होता है आपको मिल जाएगा। यहाँ पे इसका जो नोटिफिकेशन होता है उसमें मिल जाएगा। यहाँ पे मैं सैंपल के रूप में आपको दिखा दे रहा हूँ वही नोटिफिकेशन। आपको क्या करना है, आपको एक वाइट पेपर ले लेना है। सबसे पहले मैं आपको हैंड राइटिंग Declaration दिखा देता हूँ कैसे आपको यहाँ पे लिखना है सैंपल के रूप में। तो गाइस आपका जो हैंड राइटिंग जो Declaration होता है कुछ इस टाइप से आपका यहाँ पे होने वाला है। सबसे पहले आपको हिंदी में आपका जो हैंड राइटिंग Declaration होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इंग्लिश में भी आपको हैंड राइटिंग Declaration यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। साथ में यहाँ पे उम्मीदवार का यहाँ पे हस्ताक्षर, तो क्या करना है आपको हिंदी में लिखना चाहेंगे तो हिंदी में आप लिख सकते हैं आपका Declaration. अगर इंग्लिश में यहाँ पे लिखना चाहेंगे तो इंग्लिश में आप यहाँ पे Declaration लिख सकते हो। इंग्लिश मीडियम वाले को इंग्लिश में लिखना है, हिंदी मीडियम वाले को हिंदी में लिख लेना है। अब कैसे लिखना है ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप हिंदी में लिख रहे हैं आप हैंड राइटिंग Declaration, तो आपको सिंपल मैं यहाँ पे सैंपल के रूप में ले ले रहा हूँ, आपको किस टाइप से यहाँ पे लेना है। तो गाइस मेरा अक्षर जो होता है हैंड राइटिंग होता है उतना अच्छा नहीं है, पर मैं आप लोगों को सैंपल के रूप में बताने के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे लिख लिया हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको इस टाइप से आपको वाइट पेपर लेना है, उसमें आपको इस टाइप से आपको जो भी हैंड राइटिंग रहेगा आपको यहाँ पे लिख लेना है जो भी यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे Candidate Signature लिख के आपका जो भी सिग्नेचर होता है कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे कर लेना है। तो गाइस मेरा यहाँ अक्षर उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, आपको अच्छे से लिख लेना है। वाइट पेपर में आपको कुछ इस जो हैंड राइटिंग Declaration होता है इस वाले को वाइट पेपर में आपको लिख लेना है। अगर आपका अक्षर अच्छा नहीं है तो भी कोई बात नहीं, ये आपका हैंड राइटिंग Declaration होता है, आप डिक्लेयर कर रहे हो कि आपका जो भी यहाँ पे फॉर्म होता है वो आप यहाँ पे सही यहाँ पे अप्लाई किए हो। अगर बाद में किसी प्रकार का अगर जानकारी या त्रुटि पाया जाता है तो वो सारा आप पे जिम्मेदारी थोपा जाएगा। इसीलिए आपको यहाँ पे हैंड राइटिंग Declaration आपको यहाँ पे लिखना होता है खुद से, इसको स्वयं से आपको यहाँ पे लिखना है हैंड राइटिंग Declaration और इसको आपको अपलोड करना है। किसी और व्यक्ति से आपको लिखवा के अपलोड नहीं करना है, आपको खुद से स्वयं से लिखना है और स्वयं से यहाँ पे अपलोड करना है। स्वयं से अगर नहीं अपलोड कर रहे तो कोई बात नहीं, पर आपको लिखना है इसको स्वयं से है। और यहाँ पे सिग्नेचर आपको यहाँ पे एक स्वयं का कर लेना है सिग्नेचर, और इसको क्या करना है आपको अपलोड कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे ये डाउट होगा कि यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में यहाँ पे हम लोग को अपलोड करना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पे चाहेंगे हिंदी में अपलोड करना चाहेंगे, अगर हिंदी में आपका, अगर हिंदी में लिखना चाहेंगे तो हिंदी में लिख सकते हैं, और इंग्लिश में अगर लिखना चाहते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले होते हैं तो इंग्लिश में वो लिखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे हैंड राइटिंग Declaration आपका यहाँ पे Declaration होता है, तो डिक्लेयर करना होता है तो आप हिंदी में लिखो चाहे इंग्लिश में लिखो, इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है, हिंदी में अपलोड करो या इंग्लिश में अपलोड करो। अगर दोनों में अपलोड करना चाहते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में अपलोड करना चाहते हैं तो भी कोई बात नहीं, आपको एक पेपर लेना है, वाइट पेपर ले लेना है, जैसे मैंने बताया था सैंपल में, उसमें क्या करना है आपको कुछ इस टाइप से देख सकते हैं, इसमें ले लेना है। ऊपर में आपको हिंदी में लिखना चाहेंगे तो हिंदी में लिख सकते हैं, नीचे हिंदी में लिखना चाहें तो नीचे हिंदी में लिख सकते हैं, और आपको इसी को क्या करना है, अपलोड कर देना है। अब ध्यान रहेगा इस यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे हैंड राइटिंग Declaration अपलोड नहीं होगा, तो क्या करना है, इसको क्या करना है, पाँच सौ के बी में कन्वर्ट कर लेना है। पाँच सौ के बी से ज़्यादा में होगा तो अपलोड नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है। सिंपली आप यहाँ पर देखेंगे तो तो गाइस यहाँ पे हैंड राइटिंग वाला जो सेक्शन होता है इसमें आएंगे तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि आपका जो हैंड राइटिंग Declaration होता है वो आपका जेपीईजी फॉर्मेट में या पीडीएफ फॉर्मेट में होगा, 50 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर 50 केबी से ज़्यादा होगा तो आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। साथ में आपका यहाँ पे जो भी यहाँ पे ग्रेजुएशन का जो certificate होता है ये आपका यहाँ पे पाँच एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर पाँच एमबी से ज़्यादा है तो भी आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होगा। और ये आपका फॉर्मेट होगा जेपीईजी फॉर्मेट में या पीडीएफ फॉर्मेट में होगा, तभी आप अपलोड कर पाओगे। तो I hope जानकारी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। कोई भी क्वेरी हो तो मुझे comment बॉक्स में ज़रूर comment करें। आप लोगों के लिए मैं इतना हेल्प करता हूं तो गाइस सब्सक्राइब ना करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर कर लें इस चैनल को। किसी भी प्रकार का क्वेरी हो तो गाइस बेझिझक मुझे comment बॉक्स में comment कर सकते हो।